मैं फरहान और आप देख रहे हैं इंडियन मीडिया बुक और आज हम बात करेंगे हिंदी के बारे में हिंदी बहुत चर्चे में हैं और इस पे एक्सपर्ट कॉमेंट जो देंगे शरियार खान शरियार खान बहुत दिनों के बाद आएं आपनों का डिमांड था तो आज शर बहुत ही होट है हिंदी शर्यार भाई आपका बहुत बहुत स्वागत आप आए एक चीज है शर्यार भाई कि अमिट्सा ने एक statement दिया one nation one language क्या बोलते आप इसके बारे में यह चलेगा बेहुदा statement unconstitutional statement divisive statement यह लोग तै करें कि हम लोग को सत्पुरा इंडिया range में जो इंडिया के fault line है जो जोग्रिफिकल fault line है उसको तबा करते हैं इनको क्या हक है बोलने का 43% of the people of India Hindi बात करते हैं सारे एकी तरफ है अनादुराय उजवरब जमाने में बोले थे कि हिंदी यह लोग का जब ही अजंडा था हिंदी को अनादुराय बनाने का तब अनादुराय बोले थे कि 42% हैं आप और एकी जगा है तब इंडिया हो जाएगा तो यह लोग यह इनके एकनोमिक फैल्यूड है इनके लेबर रोट प्या की भीक मांग रहे हैं कॉर्परेट लोगा रोट प्या आ गया है रिक्षा चला रहे है और यह लोग लैंगविज की बात करते हैं अर्टिकल 370 की बात करते हैं ना उसकी जरूरत थी ना इसकी जरूरत है देखे इंडी से और उर्दू से भी दोनों और इंडिन लैंगविज अस जमाने में कहते हैं के राम देवा भाशा संस्क्रिट बात करते थे उसके बाद उसी से डिराइव है इंडो आर्यन इंडो एरोपन लैंगविज जिसे हम लोग जानते हैं माईतली, पाली, मागदन, इंडोरबात करте थे महविड़ बात करते थे। जब आप खरी बोली में और एंगविजं में आप मिसकाडे तो ह हिंडी बन जाता है। उसे आप फार्सी मेलाए, तो उर्दू बन जाता है। अचिछ हिंदी अदो मिलाई थे सीनिक लैंगविज है। कि अरदू से दानिची politicians are dividing and destroying India. मैं आपको एक मिसाल देता हूँ परांजार. पाकिस्तान इस पाकिस्तान बना था. टू थर्ड अफ पाकिस्तान speaks Punjabi. उर्दु कम बात करते हैं? उर्दु मुसल्वानें की लैंग्विज नहीं है. कहां बात करते हैं उर्दु मुसल्वानें? जब बैंगलादेश था, 85% of the East Pakistan was Muslim. जब पाकिस्तान बोली के उर्दु हमी official language करते हैं, तो डिवाइड हो गया. जब बैंगलादेश भी 85% Muslim थे पाकिस्तान Muslim थे जब बोले के उर्दु इंपोस करते हैं, तो फसाद हो गई, बैंगलादेश डिवाइड हो गया. तो ये लोगों को समझना, ये लोग जो उर्दु को हमा इडेंटिफे करते हैं, उर्दु हमारी language नहीं है. इस बेंटेश मातरब उनका उनका जो न्यूसपेपर निकलता था, उर्दु में निकलता था. और अमीर खुस्रू, खुस्रू बाजी प्रेम की मैं खेलूं पिया के संग्ग। जीत गई तो पिया मोरे हार गई तो पिया के संग्ग। ये ये हिंडि था, ये लोग कुन थे, ही उनका एक और फेमस है अगर फिर दोज बारु जमीनस्त हमीनस्त हमीनस्त कश्मीर के बारे में कहीं जन्नत है तो यह इंडिया का यह कॉंपोजिक कुल्चर है अब जानते हैं हिंदी में देरा मेनी ड्राइविडियन फीचर्स यहां के सौथ के यह लोग हम लोगों को सौथ इ क्लिरली स्टेट्स कि किसी भी मेनॉरिटी को अपना कुल्चर स्क्रिप्ट और लैंगविज प्रिजर्व करने का पूरा एक्टियार है और इट इस एन एपसिल्यूट राइट उस राइट को कॉश्चन नहीं कर सकते हैं उसके कोई रिस्रिक्शन नहीं है और यह बेशरम यह करना क्या चाहते हैं क्या यह ब्रहमिनाइस करना चाहते हैं तो वाट इस डेफनेशन आफ ब्रहमिन मेरे हिसाब से ब्रहमिन मेरे हिसाब से ब्रहमिन मेरे हिसाब से ब्रहमिन नहीं तो ब्रहमिन का लेंग में हिंदी हैं संस्कृत हैं और देखिए यह आप सही अच्छा फिलोलोजिस, फिलोलोजिस दूपलोजिस इस अमन फिलोजिस भीजिए उन्हों यह बोले कि उर्दू भी नको, हिंदी भी नको, विल इंट्रूज़ूस, विल टेक संस्कृत अशनल लांगवज़, विकॉस संस्क्रिट इस इक्वल दिफिकल्ट, इस विल दो दिमांड नजर अढ़र अधिन चंप, इन लोग नहीं किया, इन लोगों को संभव नेकिति हैं नियु को अर वेढ़त को कोई संबन नहीं हैं, वेढ़त को थे में संक्रिट में थे, हुरान अरभिक में आए थी, तोहराद, जूस में आए थी, हिंदी और तो जो इसकों से सिकिलर लाइड़ल視, इस शेरी वे लेलाइट, नीकत कोई खुराण, इस एधियों कोता है, तो मीसों से भी ज़िए Quraan पोन फाइज भनाया, इस एNew Arab Tradition में युद्ध। फ्लाइविज, प्रोहित्ऩी बाहिमें सम्सक्रिट, तुर्के बात जो हमारे सल्तनत नहीं है यह जो स्टनत के है यह मोगल के जो भी है, इस बीपल वोगा तुरकी अपने प्लेसे में घर में पर्शिनिका कोट लिएगा था, ताक्रिफ देख के श्चत्रिटे कोट बना लिए को उर्दू को देवनागरी स्कृट्ट में लिखेंगे उर्दू को पराशन स्कृट्ट में लिखेंगे उर्दूושुड बिस्टेटशन वफिधगे करें कि यूइ देखें श CSBEEव स्दे הפ wizard Do What We होता है, उसमें English भी रहता है उसमें Hindi भी रहता है, तो कहां और आपने कहा都 सन्स्क्रिट के बारे में, यह जितने पंडित लोगें जो आके पूझा करते हैं, तो जो स्लोगन उनको याद होता है सन्स्क्रिट में, सर्फ उसी को बेंद customize उनका कम फोड़े? यह बेश्रम इंसान, संस्क्रिट को डेलब कौन करें, इनों करें, यह भी हमें करें, सौथ इंडियन्स करें, आचार, अलवार्स, नायनार्स, अलवार्स कौन थे, वाइश्णवाइट सेंस थे, बारा थे, वाइश्णवाइट सेंस थे, बारा थे, वाइश्णवाइट सेंस लेकिन संस्क्रिट में वेदास को मास्टर करें यह लोग नॉट इंडिया को गए इनो मट्स पीता से स्टैडूश्ट करें संस्क्रिट भी गहर लैंगवज नहीं है लेकिन आप यह आप आप अपने कल्चर को प्रिजर्व कर सकते हैं आप आज कहते हैं कि हिंदूश्ट को नहीं काड़ सके बेगरत कहीं के 1855 में जब लॉर्ड विलियम बें टेक और मेकॉली जो वार सेक्रिटी था उन्हें बला कि हिंदूस्तान के लोगों को हम एंगलिसाइस कर देंगे उन विल्किन उनकी सोच उनकी बात करने का साइं इंग्लिस्टान को बना दिया कहीं जाके और इंग्लिश में लिट्रेचर पढ़ना शुरू करें इनको मालूम हाके इंडिपेंडेंस क्या होता है और रस इस हिस्ट्री यह फाइट करें इंग्लिश को 1835 जो लैंग्विज आ उसको 1947 में निकाल सके यह लोगा यह लोगा हना पर्शा की बात करते है पर्शन इतनी कोट लैंग्विज सा आप उसे निकाल दिया ना अग्लिश को निकाल गे बताओ यूज़ इस प्रिजडिस लिंग्विस्टिक प्रिजडिस यह लोग कही ना कहीं पर्शाब यह दिखाना चाहते हैं कि वट टू नौ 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 संस्क्रिटाइज की बात करते थे तो मैं बोलना ना नाजिरुदी नाहमाद जो कून्स्टिम आ तो उन्हों खुद यह क नहीं देखिए एक होता हर इंसान का एक अपना मदर टैंग होता लोकल लैंगविज होता है और जो अपना इमोशन उस लैंगविज में सामने रखता है अगर आप करणा के लोगों को बोले हैं कि जो लोग गाउं में राते हैं आप सर्फ बैंगलोर से 50 किलोमेटर दूर चले इनों को हो गाएं के हाँ से रूपी की नोट इतिनी सी नोट में 17 लैंगविज से वो यह है और जो 1947 में जो लैंगविज का जो डिस्कॉशन वा था जब नहरू खायर कमिशन इस्टैबिश किया के जाओ पूरी हिंदुस्तान फिर किया हमना बोलो के हिंदू हिंदी क्या हम बना सकते हैं official language, he went around the country, आके बला के नहरू साब यह नही होता, तो आप यह नहीं होता, यहां का जो North Indian Prime Minister होगा या Parliament होगा, वो South India के तैमिल करना तो समझे नहीं आएगा हिंदी, then they said के let us continue English, यह भी English continue करने का इसलिए था कि उसमज गोपाल कृष्ण आयंगार, अंबेटकर आप मुंशी साब, इन्होंने एक clause बनाया था, language resolution में, 301A, उसमें escape clause कहते हैं वो, इसे को शायद मालूम नहीं है, उसमें यह था कि हिंदी को आप चांबिन करो, 15 साल तक नहीं है, तो you will continue in the language of, you can continue in the language of English, नहीं रो, use the clause, to again continue English as the associated official language of India, that is the final word, तो इसलिए इनोंने तीन ल हमें हिंदी साइने दाले थे हैं, क्या वा, निकालना पड़ा ने उसमें लोगों को, if you want to save and preserve and perpetuate the culture of a state, हम लोग बने का सिर्टाश रेटा है। नहीं हैं, हम लोग बने कैसा है, हम लोग बने का इडिया कैसा है, नहीं लोग बने का बना हैं, नहीं लोग बना हैं, हम लोग देखते हैं, और लाइटर नोट, हिंदी इंडिस्ट्री महाराष्ट्रा में है, इनको हिंदी वहाँ इंपोस करके बताने के लिए बोलिए, नहीं हम हिंदी को पसंद करते हैं, वह बात अलग है, लेकिन आप यह बोलो कि किसी और लैंग्वेज को महबबत करते हैं, आप किल क अपार्टों तेल को उन्होंने उर्दू में लिख दिया कि तेलंगाना सरकार, उर्दू, उर्दू is the first language there, अरे, you have to preserve the language of India, क्योंके पाकिस्तान उसे official language बनाई कि आप इसको बरबात कर देंगे, और यह भी है दोखो पराल साब, प्रेजिदेंट, अगर कोही मिनॉर्टी जाके दिमांड करें, दस हजार से जादा हैं, दिमांड करें कि हमारी यह language हम प्रिजर्व कर सकते हैं, तो प्रेजिदेंट के इश्यू अप्रोक्लिमेनेशन और डिरेक्शन तेस्टेट, तो मेक देट लैंगविज अफिशल लैंगविज अप देस्टेट, वेस्ट आप किसी भी इस्टेट का लैंगविज को किल करने का मतलब है कि आप वहां के कल्चर को किल करना चाहते हैं, यह लोग इनको पहले यह बोली है, यह लोग इतना हम लोगों को एक्स्प्राइट करते हैं, यह जो थोड़ा एक दो मिरिट में समझाता हूँ, 1971 का census था, उस census के हिसाब से, टाक्स डिस्टिविशन होता था हिंदुस्तान में, के टाक्स कलेक्ट होगा से और फैनानस कमिशन बैठेगी और कहीं कि इस करनाडगा को इतना तो, तैलंगाना को इतना तो, 1971 का था, तब क्या था, यह भी गुर्वत थी, नॉर्थ में जाएद हम लोग बहुँ जागे हुन से हर चीज में, हम लोगों का लिटरिसी, एदुकेशन हर चीज हम बढ़के है, हमारा रेविनी बिज्यादा है, करनाटका, तो, 2011 के साफ़, करनाटका अगर एक रुपाय देती है, संटर को तो, हमारा थीस पैसे वापस देना है, हमारे, उनको उनको देए उनको तो, हमारे रीजादे के साफ़े है, बिनको देना है, मतलब क्या है आपका, कि आप, यूर् पिनलाइजिंगर यूर्पाय में, यूर्पी देटं एक रुपीर, उनको तुम्हे तो इम्प्रुपी देए है, वो तो गरीब है, अब अनको दे गाए इसका म अब होगा क्या मज़े की बाद 2030 में पार्लिमेंट में कितने MPs होना ये रिवाइब करेंगे, पॉपुलेशन के हिसाफ से, इसमें मज़े की बाद irony क्या है, उदर का पॉपुलेशन बढ़ जाएगा, हम कम रहेंगे, अल्रेडी उनके 230 MLS हैं, हिंदी बेल्ट के, और हमारे 130 M जाएद उनको और भी जाद MPs मिल जाएं, इस दिस दो पनिश अस, तो ये जब आपने बोला कि हम यहां कमा रहे हैं और आपको उनको खला रहे हैं, ठीक है, तो हम यहां के जो पोलिटिकल लोगों क्यों नहीं ये डिमांड करते हैं, कि जिसकी इंकम जादा, वहां के MP के हैं, सारे IA's, IPS के कारड़ आप के पास आती है, आप क्यों रिडवलप हो रहे हैं, what is wrong with you, because you are seeped in religion, आपको misguide कर रहे हैं लोग, Congress भी की, BJP भी कर रहे हैं आप लोग, कब उठेंगे आप, अब बैंगलर को देखिए आप, half the Bangalore is North India, they are welcome, Constitution, हमारे भाए है, welcome, वह बात कर दोगा आप के तवज्जो हैं, कि आपके सारे Prime Ministers आपके हैं, Modi Ji भी आपके ही हैं, आप देखे क्या हो रहा है, Modi Ji बन के, यहां का भी कोलाप्स हो रहा है, वहां का भी कलाप्स हो रहा है, वहां का भी कलाप्स हो रहा है, so why is that you had to realize so much on this, this Southern states, which have worked very hard, Southern का culture हो, या, उनके CM अच्छे होंगे, पता नहीं क्या है, but something clicked here, and it did not do that in spite of having so many Prime Ministers, नहीं, एक तो लगता क्या है, जाय है, साइद, Modi Ji और Amisha को यह लगता होगा, कि जिस language में वो communicate करते हैं, उस language में यह South India लोग को भड़का नहीं पा रहे, तो साइद यह लगता है कि हिंदी को हम सिखा देंगे तो साइद, उस language में वही काम कर पाएंगे, जो योगी जी बैठके यूपी में कर रहे हैं, बिलकुँ, भड़काने के लिए language spread करें, पताने इनका क्या agenda है, लेकिन अच्छा agenda नहीं है, मैं इनको, you know, I completely disagree with them, I criticize them, यह तरीखा नहीं है हिंदुस्तान को चलाने का, देखिए अरब, अरब के एक खुदा, एक रसूल, कावा, मदिना एक, लैंग्वेज एक, हिस्ट्री एक, सब एक, 24 countries, क्या इनको लैंग्वेज जोड़के रख सकी, मजभब जोड़के रख सका, नहीं रखिया, यूरोप में कितने लैंग्वेज उनके एक कृषानिटी है, उरोप हिंदुस्तान को क्यों बना के रखे हैं, क्योंके हिंदुस्तान में एक लिप्रल फेडरलिस्म, सब्सक्राइब है, यह लोग, यह बीजपी के लोग, यह उसको मार रहे हैं, यह लोग, यह उसको मार रहे हैं, यह लोग, यह बीजपी के लोग, यह उसको मार रहे हैं, यह constitution right है हमारा तो हिंदुस्तान का idea और strong और भैतर हो जाएगा नहीं तो बर्बाद होगा हो रहा है तो आप यह देख लिए कश्मेर बर्बाद हो गया तो इंडिया उपर से भी बर्बाद हो रहा है कश्मेर के सेर को इन्होंने एक बिमारी लगा दी अब हिंदुस्तान के सेर को बिमारी लगा दी और यह पैर काटने की चकर में है आपके बीचका लेकर जूलेंगे आप देखो यह फरांसा उर्दू की बात कर रहा हमें हिंदी हिंदी भी है सरफरोशे की तमन्ना आप हमारे दिल में है देखना है जोर कितने वाजुवे खातिल में है एदेश तेरे लि सब्सक्रिट में लिखते हैं उसनों लाइंग्वेज का क्या खुसूर है नहीं वो मुसलमानों का लाइंग्वेज तो नहीं था नहीं था नहीं था नहीं था नहीं था उर्दू किसी भी तरह इन लोगों को मैं कहना चाहता हूं उस्दू is not the language of the Muslims. Bangladeshi's refuse to learn Urdu. आज भी two-thirds of the Pakistan speak Punjabi not Urdu. यह लोग कैसे हम लोगों को they have associated one language with one religion such benighted and such foolish thinking in लोगों की. नहीं तो हम लोगों को उर्दू का क्या करें उससे हम को मतलब नहीं है. मतलब तो यह है कि आप करना का क्या करेंगे, तमिल का क्या करेंगे, तिल्गु का क्या करेंगे, तिल्गु का क्या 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 तिल्गु नहीं कर सकते हैं उत्र प्रदेश में एक खानून है लेजिसलेचर का 282 उसको खानून कहते हैं उसमें यह है कि you can take the oath of office, MLS, only in Hindi. तो 2017 में, दो Muslim MLS, they took oath in Urdu. तो speaker बोल लिया, यह गायर खानून है, तो उन्हों प्रोटेस करें लेकिन फिर हिंदी में ले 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 उसी assembly में 13 BJP क MLS, संस्क्रिट में लिये, speaker कुछ नहीं बोला, हाला कि संस्क्रिट भी बाहर था लेने में. यह क्या कर रहे हैं लोग? यह करना क्या चाते हैं लोग? बात यह कि इनकी government fail हो चुकी है, economically. तो अब एक agenda है कि चलो तम्हारा दिमाग कहीं और डाले. मैं आपको ब India is India's federalism and India's secularism, India's tolerance. इंडिया में कुछ ऐसे लोग हैं बस, कुछ ही लोग ऐसे हैं Hindu के मजब में. इतना उन्दा मजब, इतना बड़ा मजब, इतने साल Islam के साथ था. क्या भा Hinduism को? कम भा क्या? 80% हमरे Hindu भाई हैं ना? यह लोग देख सकते नहीं किया. कितना डिवाइट करें आप. जेनिटिकली तो हम भी आप एक ही हैं. वी आर सेम, कही ना कही, वी वर देख सेम, दोड़ जो हमारे इसमें दोड़ता है. हमारे सिर्फ इसलिए कि फरहान सहाब और शेहरियार खान किसी दूसरा तरीखा खुदा को रीच करने का अपना लिए तो आप हम लोगों को न इसलिए खुदा करने के चक्र में हैं. तो ये तो महंगाई देख कर नहीं आएगी कि ये मुसलिम है और ये क्रिस्चन है. इन के लिए तो नहीं आएगी. अगर आप कल देखने के हिसाब से जैसे लग रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में पेट्रॉल का प्राइस हंड्रे काट दिखाना पड़ेगा. मुसल्मान हो तो 100 रुपीज लीटर, हिंदू हो तो 50 रुपे लीटर, ऐसा तो नहीं हो सकता है. तो मतलब ये करना क्या? ये इसलिए कल किसी ने मैं पूछा कि फ़राण भाई जो ये रेट ऊपर जा रहा है उसके बारे हम क्या बोलते हैं? मैं क ये जो radical forces है ना, ये लोग उनको घेर के आप foreign tour करते रहो, खुछ रहो हम लोग यहां पे हिंदी impose करेंगे, कश्विर को बरबाद कर देंगे, सोथ इंडिया को, के पैसे पूरे लोट की यहां दालेंगे, इनका शाद ये agenda है. मोदी के जो फस्ट चनियूर था, मोदी थोड है ना, जो रामन लिखा, backward classman था, लिखाते हैं किसी सी है, अपनी तारीफे खुद करा लेते हैं, शायद वही कर रहे हैं, जनी मौदी तो मतलब कि आने वले चार साल के बाद, मोदी जी का वही हाल होगा, जो अड़वानी जी का हुए था, इनका tradition वही है, आज अगर वीज एक political, या politician के हैसे से बात ने कर रहा हूँ, ना मैं Congress का नुमाइनदा हूँ, Congress, एक division, division, agenda set की ही Congress है, ये लोग उसे follow करें, actually, Congress एक ऐसी मा है, जिससे ये बच्चे कुझा नहीं है, वीजेपी को, सेम है दोनों लोग, Asam Accords का भी, NRC का भी देखे, NRC का भी देखे, NRC was started by Congress, and in a different way, it is being continued by वीजे, तो दिखे, शर्या में थोड़ी सी चीज ऐसे भी हम बताऊं कि, जब 2014 में ये लोग पावर में आये थे, तो इन लोग ने जो circular देना सुरू कर दिया था, South India के university को, UGC से, तो उस वक्ट इन लोग ने हिंदी में circular दिया था, तो जब जब जायल अलिता citizen है, तो ये चीज काफी दिनों से इनके अंदर है, ये बात नहीं थी, कि लोग ने जाहिर नहीं किया था, पब्लिक करे सामने, लेकिन इस बर जो इस्टेट्मेंट अमिस्चा का आया है, उससे ये लग गया है, कि ये करेंगे, लेकिन, overall, मेरे को नहीं लगता है, मैं कुछ हिंदुस्तान को फाइदा होने, और नुकसान के लावा और नजर नहीं आ रहा है, कुछ फाइदा, Constitution का position ये है, कि schedule में 22 languages है, या नई भी है, त्रिपुरा में कोग बरुक एक language है, एक schedule में नहीं है, लेकिन official language है, पुदिचरी, पॉंडिचरी की language French है, schedule में नहीं है, खानून हिंदुस्तान का ये कहता है, कि अगर कोई citizen किसी language में petition करें, तो constitution obligation है, कि वहाँ की सरकार उस language को translate करके उसको दे, जुडिश्री आप जानते हैं, सारे records इंग्लिश में ही रखना चाहिए, इंग्लिश क्या इनकी language है, ये mandate है, अगर every record, let it be in any language, अगर maintain करना है English में अगर किसी कुछ चाहिए, तो किसी भी language में ट्रैंसेक्टर को करके देना है, ये जो circular है, इसकी constitutional validity नहीं है, illegal है, कि आप Hindi से ये करो, Tamil Nadu, UP and I think UP in Bihar court के proceedings आप जानते है, इंग्लिश है हिंदी में होना है, जब Tamil Nadu को मालूम हाँ, Tamil Nadu को प्रिशन करी है, High Court, मैं High Court की बाद, Supreme Court नहीं है, कि हम लोग हमारे भी proceeding, High Court के Tamil नहीं होना है, Central government rejected that, कि Tamil नहीं हो सकता है, Hindi एंग्लिश में होना है, ये prejudice है, पता नहीं क्यों, Farhan Saab, North में देखे, South India का ऐसा है, कि India's and Satpura range, geographical barriers के वज़े से हम लोग, South Indians, जो समंदर से आए, हम लोग जग जगणालू नहीं है, we were traders, हम pacific लोग हैं, we concentrate on economics, दूस के साथ मिलके रहते हैं, North India का विज़े नहीं मालूम, Khyber से आगए, North India सारे इंवेजियन से, Saka, Saitians, Hans, Mughals, Slaves, Aryans और नार्तमिया, वहां एक मिक्स्चर एं जंबूरी है, वहां पे, एकदम वहां पे, गड़बड होते हैं वहां पे, अब वहा financialism, tolerant for all religions and all languages, यह Indianization नहीं है यह न लेजिएछन है यह, रहिमाइजेशन है, यह इक ब्रहमनization है, ब्रहमनization के मतलब, इनका definition of brhahramanization है, brahaminin आइक्चलल आप लोगे इनका मुझा लगता है कि इनका एजनडा, यह है, मानुसमृती का एजनडा है, इनका, धर्मसूतरास, धर्मशासरास का एजनडा है, इनका कोई constitutional एजनडा नहीं है. यह जो भी बात करते हैं, अब देखें, अन-constitutional प्रफिशनली बात करते हैं और चंद लोग इंग्नरेंट लोग इनकी जायजाकार करते हैं यह बेकारों को यह भी नहीं मालूम कि इंडिया के खिलाफ कर रहे हैं लेकिन वो एक परस्नालिटिक कल्ट में आगे हैं लोग एक ट्राइवस्ट्री क्या है लैंग्वज की जब नौर्थ इंडिया सिधर आते हैं तो कंड़ा नहीं सिखते हैं हैं जब हैदरबाद में जाते हैं तो तेल्गु भी नहीं सिखते हैं हम लोगों को उनकी जबान सीखना पड़ता है कि हिंडी में थोड़ा वा होती है वो जूब आप में तो प्रोफिशनली बात करते हैं आम कनेड़ी गाज और तेल्गुस की बात करूं टैमिल नाडुस क लेकिन लोग जब फ्रांस को जाते हैं जब जर्मनी को जाते हैं तो उनकी लैंगुज सिख लेते हैं बेशरम कहीं के इनको शरविच नहीं लोगों को इसली पूछा कि कुछ आई साफिसर जब मैं मिला करना अंटिका में तो करना बात नहीं कर पार रहे थे हिंदी में काफ के अथ एक जब मेरे हमारे जो सुन रहे होंगे इसली एक आई नहीं को यह रहें क्या बाल रहा हमाले ख़ुछ सभी साफिस के वांट से हूं जब एक इप एक बाल रहीं स्ब्सर जहें यह सिख लेते हैं, लेकिन South India के Officers जो आते हैं, तरमिल नोर तिल्गी को करना सिख लेते हैं, किंकर रविडिन लैंगविज है, आप अप उदर की आने की बात करें, Of course, IS Officers who come from there, by and large, or you know, they don't have that advantage with the government. यहां के कंडड़ी का आदमी जो North India को जाता है, फट सिख लेता है, वो Hindi, anywhere he goes, that is the talent of the Southern people, we are not only pacific, we are very receptive, and we are tolerant, हम लोग कल्चिर में जम जाते हैं, और हमारा कल्चर हम दूसरे पर थुपने नहीं जाते हैं, यह एक Hindu-Muslimन ही है, एक Southern culture है, तो देखा आप लोग अने के शरियार भाई का view of point of Hindi पे क्या बोले, तो अगर आप YouTube चैनल देख रहे हैं, तो सब्सक्राइब कीजिए, और like कीजिए, अगर आप Facebook देख रहे हैं, तो share और like कीजिए, thank you.